नमस्कार आप देख रहे हैं NB इंडिया मेरा हक शंगठन की अध्यक्ष और क्यंद्री मंत्री मुक्तार अकबास नकवी की बहन फरहत नकवी ने जमात के लोगों को देश द्रोही बताते हुए उनके क्रित्ते के लिए फासी की मांग की और साथ ही जमात संगठन पर बैन लगाने की भी मांग की ये जो जमात के कुछ लोगों ने ये गिनूनी हरकत की है इससे समाज में इसलाम की तस्वीर धूमिल की गई है लोग हर इंसान हर मुसल्मान को शक की निगा से देख रहा है जबके ये कुछ लोग थे जमात के जिनूने हर मुसल्मान को और इसलाम को बदनाम करने की कोशिश की इसलिए मैं सरकार से मांग करती हूँ कि इसमें सख्त से सख्त कारवाई होना चाहिए इन लोगों को फासी की सजा होनी चाहिए और इनके संगटन को बैन किया जाना चाहिए और ये फर्ज हर मुसल्मान को आगे बढ़के निभाना चाहिए जो धर्म के ठेकेदार बनके बैठे हैं जो औरतों के छोटी सी बात पर आवाज उठाने पर उनके हक की आवाज उठाने पर फत्वे दे दिया करते थे आज तबलीगी जमात के लोगों को फत्वे देने के लिए ऐसे धर्म के ठेकेदारों को आगे आना चाहिए